अगर आप Class 10th के स्टूडेंट हो 2020 में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के लिए पूछे गए सभी ऑब्जेक्टिव का सही आंसर की जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। देखिए, परीक्षा में क्वेश्चन बैंक का काफ़ी ही महत्व होता है। अगर आप एक साल का क्वेश्चन बैंक देख लेते हैं तो आपका पाँच मार्क फिक्स हो जाता है। अगर आप सभी वर्षों का क्वेश्चन बैंक देख लेते हैं तो आपका जो है कि अस्सी परसेंट मार्क फिक्स हो जाता है। इसलिए सभी विषयों का क्वेश्चन बैंक देखिए, आप 400 से अधिक मार्क लाएंगे। तो इसलिए क्वेश्चन बैंक की तैयारी बेहद ही जरूरी है। क्वेश्चन बैंक का तैयारी निश्चित रूप से आप लोग कीजिए। अब देखिए, क्वेश्चन बैंक में होता है क्या कि बहुत क्वेश्चन का आंसर गलत होता है। यहाँ पर जो हम आपको सोल्यूशन देने जा रहे हैं तो जो भी आंसर गलत होंगे उनको सुधार करते हुए चलेंगे। जो भी स्टूडेंट क्वेश्चन बैंक का सीरियली सही तैयारी करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, उसमें आपको सीरियली वीडियो मिलेगा, या नहीं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कीजिए। तो यहाँ पर देखिए क्या है, ये गणित है Class 10th के लिए 2020 एनुअल वार्षिक परीक्षा में। अब देखिए ये पूछे गए हैं फर्स्ट सिटिंग में, प्रथम पाली का यह क्वेश्चन पेपर हम आप लोगों को दिखाना जा रहे हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि यदि किसी घनाभ की लंबाई L है, कोई घनाभ है उसकी लंबाई L है, चौड़ाई B है तथा ऊंचाई H हो तो घनाभ का आयतन क्या होगा। तो घनाभ का आयतन होता है लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो एक का सही ऑप्शन आपको होगा ए आंसर हो गया एल बी एच, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि टेन दस डिग्री, टेन पंद्रह डिग्री, टेन पचहत्तर डिग्री, टेन अस्सी डिग्री, इनका मान क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए टेन, यहाँ पर देखिए टेन टेन डिग्री, उसके बाद देखिए टेन एट्टी डिग्री, तो देखिए टेन प्लस एट्टी क्या हो गया, नाइन्टी हो गया, तो इनका वैल्यू आपको एक हो गया। तो इसका और इसका वैल्यू क्या हो गया एक, इसका इसका वैल्यू क्या हो गया एक, तो एक गुना एक, तो मान क्या हो गया आपको एक हो गया। याद रखिए टेन टेन में ही रहेगा और दोनों एंगल को जोड़ने के बाद नब्बे डिग्री हो जाता है तो मान हो जाता है एक। पंद्रह और पचहत्तर को जोड़िए नब्बे हो जाता है, तो इसलिए इसका इसका मान क्या हो जाएगा एक हो जाएगा। दो का सही ऑप्शन आपको होगा डी। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा समीकरण द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण कह रहा है तो ई त्रिघात हो गया, ये आपको जो है कि बहुपदे नहीं हुआ तो समीकरण कहाँ से होगा, क्योंकि x जो है कि रूट के अंदर में है। ये देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ पर भी है और इनको भी वर्क करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा आपको। तो ये आपको जो है कि तीन का सही ऑप्शन आपको होगा सी, यही द्विघात समीकरण है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि एक बेलन और एक शंकु के आधार समान है, तो बेलन और शंकु का आधार समान है, उसकी ऊंचाइयां भी समान हो, ऊंचाई भी क्या है समान है, तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा।
तो यहाँ पर बेलन और शंकु के आधार समान है तो त्रिज्या भी समान होगा और ऊंचाई भी क्या होगा, समान होगा। तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा? तो आराम से आप देखिए आयतन का अनुपात निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? तो देखिए बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, और शंकु का आयतन क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। तो यही सी को अनुपात बोलते हैं। एच एच कट गया, पाई पाई कट गया, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट गया, तो बचा क्या, एक बटा एक बटा तीन। देखिए तीन ऊपर चला गया, तीन बटा एक मतलब तीन अनुपात एक, ये मान हो गया। तो चार का सही ऑप्शन आपको देखिए क्या होगा, वो होगा डी, तीन अनुपात एक। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कड़ाई की पांच में एक्स अक्ष पर बिंदु, जो बिंदुओं ए माइनस एक जीरो बी पाँच जीरो से समान दूरी पर है। तो कह रहा है कि एक्स अक्ष पर एगो बिंदु ज्ञात कीजिए। अब देखिए जिस बिंदु से यह ए और बी समान दूरी पर है, समान दूरी पर है, तो मान लिए कि एक्स अक्ष पर बिंदु क्या है, पी एक्स जीरो है, तो ए और बी समान दूरी पर है, ए और बी क्या है, समान दूरी सवाल के अनुसार, तो इसलिए हम क्या बोलेंगे, पी ए और पी बी आपस में क्या होगा, बराबर। यहाँ से यहाँ तक की दूरी और यहाँ से यहाँ तक की दूरी आपस में क्या होगा, बराबर। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम लिखेंगे पी ए लिख दिए, यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी बराबर है तो इसको हम लिखेंगे पी बी, तो पी ए बराबर पी बी। अब जो है कि दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे, दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे तो देखिए होता है क्या, जैसे पी ए का दूरी निकालना हो ना तो ई एक्स टू में से एक्स वन को घटाते हैं, वाई टू में से वाई वन को घटाते हैं और वर्ग करके जोड़ देते हैं और वर्गमूल निकालते हैं। तो देखिए तो माइनस यहाँ पर देखिए, या डायरेक्ट इसको इसमें से घटा सकते हैं, इसमें से इसको घटा सकते हैं। तो एक्स में से माइनस एक को घटाएंगे तो एक्स प्लस एक का होल स्क्वायर हो जाएगा, फिर जीरो में से जीरो को घटाएंगे तो जीरो का होल स्क्वायर हो जाएगा, फिर बराबर देंगे। अब पी बी है तो इसमें इसको देखना है, तो आप चाहे तो एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर कर सकते हो या नहीं तो फाइव माइनस एक्स का भी होल स्क्वायर कर सकते हो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। कर दिए, जीरो में से जीरो घटा तो इसका स्क्वायर हो गया, इसको वर्ग किए इसको वर्ग किए तो रूट से बाहर निकल गया, ये मान ये हो गया, जीरो को करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये मान ये हो गया। तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ दिए, इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ दिए, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया। फिर देखिए इसको इधर लाएंगे तो दो एक्स में दस एक्स जुटेगा बारह एक्स होगा, ये प्लस एक है पच्चीस में से एक घटेगा चौबीस होगा, बारह दूनी चौबीस, तो एक्स का मान क्या हो गया दो। क्योंकि एक्स अक्ष पर निकाल रहे हैं तो वाई का मान हमेशा जीरो ही होगा। तो पी देखिए क्या है, एक्स जीरो, तो एक्स का मान दो निकला है तो दो जीरो, जो कि आपको ऑप्शन किस ऑप्शन में है, बी में है। पाँच का सही ऑप्शन आपको होगा बी, दो ज़ीरो। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है कोस थीटा होता है, ऑप्शन सी। साथ में देखिए निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है, ई भी अपरिमेय हो गया, ई भी अपरिमेय, रूट ओवर तीन तीन कट गया तो दो बचा, दो परिमेय संख्या सी है। अगला ऑब्जेक्टिव आठ में देखिए करे कि सेक थीटा बराबर तेरह बटे बारह है तो कोट थीटा का मान क्या होगा। देखिए सेक थीटा बराबर क्या होता है, कर्ण बटे आधार होता है, यानी तेरह आपको हो गया, तेरह कर्ण हो गया, बारह क्या हो गया आधार, तेरह कर्ण बारह आधार। तो इनके लिए हम एक त्रिभुज बना लिए हैं, यहाँ पर देखिए तो कर्ण तेरह बारह आधार, तो लंब क्या निकलेगा, पाँच निकलेगा। क्यों? क्योंकि तेरह तेरह हाँ एक सौ उनहत्तर बराबर चौवालीस, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस गया पच्चीस का वर्गमूल पाँच। तो कोट थीटा बराबर क्या होता है, वो होता है आपको आधार बटे लंब होता है, यानी बारह बटे पाँच, जो कि आपको ऑप्शन किस ऑप्शन में है, यहाँ पर देखिए बारह बटे पाँच ऑप्शन सी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह कि बिंदु बिंदुओं ए तीन चार बी माइनस तीन आठ को मिलाने वाली रेखा खंड के मध्य बिंदु के नियामक है। तो मध्य बिंदु का नियामक कराए ना, इसको इसको जोड़ करके दो से भाग देंगे, इसको और इसको जोड़ करके दो से भाग देंगे, तो तीन में माइनस तीन को जोड़ेंगे तो जीरो में दो से भाग देंगे जीरो ही होगा, आठ चार बारह में दो से भाग देंगे तो छः होगा, तो जीरो छः। नौ का सही ऑप्शन आपको होगा डी जीरो छः। अगला ऑब्जेक्टिव, किसी वृत्त पर बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, तो किसी भी वृत्त पर बाह्य बिंदु से दो गो स्पर्श रेखा खींची जाती है, ऑप्शन बी हो गया। उसके बाद ग्यारह में देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी संख्या एक घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, तो निगेटिव में जो भी होगा वो घटना की प्रायिकता नहीं होगी। ग्यारह का सही ऑप्शन आपको हो गया बी। बारह में देखिए कह रहा है कि सबसे छोटी भास संख्या और सबसे छोटी आभास संख्या का महत्तम समावर्तक क्या होगा, तो सबसे छोटी भास संख्या आपको चार होता है और सबसे छोटी आभास संख्या आपको दो होता है, तो चार दो का महत्तम समावर्तक क्या होगा, दुयन होगा। तो बारह का सही ऑप्शन आपको होगा बी, आंसर हो गया दो। अगला ऑब्जेक्टिव यहाँ पर one plus tan square theta किसके बराबर होता है, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर हो गया सेक स्क्वायर थीटा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन करा कि यदि दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं में तीन अनुपात चार का अनुपात है तो उनके परिमापों का अनुपात है। तो यहाँ पर देखिए परिमाप का अनुपात कह रहा है तो वही होगा तीन अनुपात चार ही होगा, तीन अनुपात आपको चार ही होगा, लेकिन आपको आंसर में दिया है सी नौ अनुपात सोलह। ये तब होगा जब क्षेत्रफल मांगेगा, तीन तिया नौ चार चौके सोलह।
इसलिए देखिए यही सब त्रुटि रहता है क्वेश्चन बैंक में। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि दो चर एक्स वाई में रेखिक समीकरण ए एक्स जोड़ बी वाई जोड़ सी बराबर जीरो के कितने अधिकतम हल संभव है। तो कह रहा है कि इसका जो है कि कितना हल होगा। तो देखिए इस प्रकार का जब रेखिक समीकरण दिया रहेगा तो इनका अनगिनत हल संभव होगा, जो कि ऑप्शन सी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए सत्रह नंबर का, कह रहा है कि समांतर श्रेणी एक चार सात दस का कौन सा पद अठासी है। तो देखिए ये एपी का सवाल है और एनवा पद का फॉर्मूला का अप्लाई करेंगे। तो ए एन का मान आपको अठासी दिया है, ए का मान एक हो गया, डी का मान चार में से एक गया तीन हो गया। तो देखिए सत्रह का यहाँ पर हमने जो पहले से ही सॉल्व कर लिया है, तो यहाँ पर आप सत्रह का देख सकते हैं क्या है। ए एन का अठासी मान लिए। अब देखिए ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, यहाँ पर लिख दिए। ए एन का मान अठासी है तो अठासी लिए, ए का मान एक है तो एक लिए, ई प्लस हो गया एन माइनस वन और डी का मान तीन हो गया, चार में से गया तीन। तो कटा कुटा के जब सोल्व करेंगे तो एन का मान देखिए तीस आ रहा है, इसलिए इसका तीसवां पद अठासी होगा। अगला यहाँ पर ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि बिंदु माइनस तीन माइनस पाँच किस पाद में है। तो एक्स और वाई दोनों का मान नेगेटिव है, तो ये आपको थर्ड क्वाड्रेंट में होगा, तृतीय पाद, जो कि ऑप्शन सी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, अगला ऑब्जेक्टिव क्या है, कह रहा है कि टू कोस स्क्वायर साठ डिग्री का मान क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए टू कोस स्क्वायर साठ डिग्री है, तो कुछ भी नहीं करना, ई टू है तो यहाँ पर टू देंगे, और साठ डिग्री का मान एक बटे दो होता है, तो एक बटे दो का होल स्क्वायर किए तो एक बटे क्या हो गया, चार हो गया, दो दूनी चार, मतलब एक बटा दो, जो कि ऑप्शन आपको डी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि निम्न में से किस द्विघात बहुपद के शून्यकों का योगफल तीन गुणनफल माइनस दस है। तो आपको देखिए इनका फॉर्मूला क्या होता है, आपको शून्यकों का योग तीन दिया है तो मतलब अल्फा जोड़ बीटा का मान तीन है, गुणनफल माइनस दस है तो अल्फा इंटू बीटा का मान माइनस दस हो गया। और द्विघात समीकरण का जो फॉर्मूला होता है यही होता है एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा जोड़ बीटा इंटू एक्स जोड़ अल्फा इंटू बीटा। तो यहाँ पर आप एक्स स्क्वायर लिखेंगे, माइनस लिखेंगे, अल्फा जोड़ बीटा का मान तीन है तो तीन देंगे, ई एक्स है तो एक्स देंगे, ई प्लस है तो प्लस देंगे, अल्फा इंटू बीटा का मान माइनस दस है तो यहाँ पर माइनस दस देंगे। इसको सही से लिखिए, X square minus three X minus दस, ये हुआ। तो देखिए ये समीकरण आपको किस ऑप्शन में है।
तो x square minus three x minus दस आपको ऑप्शन सी में है, तो बीस का सही ऑप्शन आपको होगा वो होगा आपको सी। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि बारह मीटर ऊंचे खंभे की जमीन पर पड़ रही छाया की लंबाई चार रूट ओवर तीन मीटर है, तो सूरज का उन्नयन कोण है। उसके बाद देखिए तो कह रहा है कि बारह मीटर ऊंचे खंभा है एगो, तो ये बारह मीटर का ये भी एगो खंभा है, इसका छाया तब चित्र नहीं बनता है सूरज के छांव से, तो इसकी लंबाई चार रूट ओवर तीन मीटर है, तो ये कोण मांग रहा है, ये कोण कितना होगा वाट। तो देखिए ये सी है, तो टेन सी बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, तो बारह ये आधार हो गया चार रूट ओवर तीन, तो बारह बटे क्या हो गया चार रूट ओवर तीन, तो चार तिया बारह तीन हो गया, तीन रूट ओवर तीन हो गया, काटिए तो ऊपर में रूट ओवर तीन बचा। तो देखिए टेन में कितने डिग्री का मान रूट ओवर तीन होता है, तो आप लोग जानते ही हैं कि साठ डिग्री का मान होता है, तो सी का मान आपको साठ डिग्री निकलेगा। अब यहाँ पर देखिए साठ डिग्री जो आपको दिया है वो आपको ऑप्शन ए में दिया है, तो बारह का सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर हो गया साठ डिग्री। फिर बाईस में देखिए कह रहे कि त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें सी बराबर नब्बे डिग्री, कोण सी का मान नब्बे डिग्री है, तो कोस ए प्लस बी का मान क्या होगा। तो देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है, जिसमें एक कोण का मान नब्बे डिग्री है, तो इन दोनों कोण का मान का योग भी नब्बे डिग्री होगा। और कोस नब्बे डिग्री का मान आपको जीरो होता है, जो कि आपको ऑप्शन ए में है। तो बाईस का सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर हो गया जीरो। लेकिन देखिए क्वेश्चन बैंक में जो आपको आंसर दिया है वो दिया है बी एक, तो यही सब त्रुटि है। फिर तेईस में देखिए बिंदुओं दो तीन एवं माइनस दो तीन के बीच की दूरी है, इनके बीच की दूरी कर रहा है कितनी होगी। तो दूरी निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, इस मान में से इस मान को घटा करके वर्ग करेंगे, इस मान में से इस मान को घटा करके वर्ग करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, उनका वर्गमूल निकालेंगे, तो वही दूरी होता है। तो इनका सही ऑप्शन आपको होगा बी, आंसर हो गया चार इकाई। लेकिन निकलता है कैसे, इनको भी हमने सॉल्व कर दिया है, तो आप लोग एक इनको एक नज़र देख लीजिए। नाम ए और बी दे दिए हैं, तो माइनस दो में से दो को घटाएंगे वर्ग किए, जोड़ करेंगे, तीन में से तीन को घटाएंगे वर्ग करेंगे, तो माइनस दो और माइनस दो चार हो गया, चार चौके सोलह, तीन में से तीन गया जीरो का स्क्वायर जीरो, सोलह का वर्गमूल चार, तो चार इकाई हो गया।
अब देखिए अगला ऑब्जेक्टिव, अगला ऑब्जेक्टिव देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि एक बेलन तथा शंकु के आधार की त्रिज्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में है, उनकी ऊंचाइयों दो अनुपात तीन के अनुपात में है, तो बेलन के आयतनों का अनुपात है। तो यहाँ पर देखिए बेलन तथा शंकु के आधार की त्रिज्या तीन अनुपात चार में है, तो बेलन और शंकु का आयतन पहले निकालेंगे। तो देखिए आप लोग ध्यान से, बेलन का अनुपात क्या होता है, पाई, बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, और शंकु का जो होता है वो होता है आपको एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये होता है। तो पाई और पाई तो कट गया। उसके बाद यहाँ पर देखिए अनुपात तो आपको दिया है, तो देखिए बेलन का जो है त्रिज्या का अनुपात आपको तीन है, तो तीन तिया नौ हो गया, और इसका ऊंचाई आपको दो है तो दो देंगे। उसके बाद शंकु का त्रिज्या का जो अनुपात है वो चार है, तो चार चौके सोलह हो गया, और शंकु की जो ऊंचाई है वो आपको तीन हो गया, तो दो आठ है सोलह हो गया, तीन तिया नौ हो गया, तीन बटा आठ यानी तीन अनुपात आठ। अच्छा एक चीज और ध्यान में रखिए, यहाँ पर तीन है तो यहाँ पर तीन छूट चुका है, एक बटा तीन या जाना चाहिए, ये पलट के ऊपर चला जाएगा, तो तीन तिया नौ, नौ अनुपात इसका क्या होगा, आठ होगा। नौ अनुपात आठ देखिए वो ऑप्शन आपको बी में है, नौ अनुपात आठ, चौबीस का सही ऑप्शन आपको हो गया बी। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि यदि तीन पाँच सत्रह एक्स का माध्य छः हो तो एक्स का मान क्या होगा। तब माध्य निकालने के लिए क्या करना पड़ता है कि सभी संख्या को जोड़ देते हैं और जितनी संख्या को जोड़ते हैं उससे भाग देते हैं। एक दो तीन चार पाँच गो संख्या को जोड़ेंगे तो पाँच से भाग दे देंगे, तो सबको जोड़िए और बराबर में छः देंगे क्योंकि माध्य छः है। तो चार तीन सात, सात पाँच बारह, बारह सत्रह उनतीस जोड़ एक्स। तो यहाँ पर क्या करेंगे, उनतीस जोड़ एक्स, पाँच गो संख्या को जोड़े हैं तो पाँच से भाग देंगे। अब माध्य कितना है, छः है, तो पंछा के तीस, उनतीस जोड़ एक्स बराबर आपको तीस हो गया। तो एक्स बराबर क्या होगा, तीस में से उनतीस घटेगा तो एक होगा। तो यहाँ पर जो एक्स का मान मांग रहा है ना, वो आपको एक होगा, जो कि ऑप्शन ए में है।
अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि चौसठ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाले वृत्त का व्यास है। तो देखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर आपको होता है पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर आपको देखिए चौसठ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो चौसठ पाई देंगे, पाई और पाई कट गया, यहाँ पर से स्क्वायर हटेगा तो ई रूट में जाएगा और चौसठ का वर्गमूल आठ होता है। तो त्रिज्या का मान जब आपको आठ हो गया तो व्यास क्या होता है, टू आर होता है त्रिज्या का दुगुना, तो आठ दूनी सोलह। तो आपको यहाँ पर देखिए सोलह सेंटीमीटर आपको व्यास हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन बी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि त्रिभुज डी ई एफ तथा त्रिभुज पी क्यू आर में दिया है कि कोण डी बराबर कोण क्यू तथा आर बराबर ई, तो निम्नलिखित में कौन सा सही है, ये चीज आपको कह रहा है। तो यहाँ पर देखिए इसके लिए हमने फिगर बना लिया है ऑलरेडी। सवाल में कह रहा है, देखिए सवाले में आपको कह रहा है सारा चीज क्लियर है। डी का मान क्यू के बराबर है, तो देखिए ई डी हो गया, ई कोण जो है ये क्यू के बराबर है, इसके बराबर है। फिर ई जो है आपको कह रहे सवाल में आर के बराबर है, तो बचा कौन, एफ बचा और क्या बचा, पी बचा, तो कोण पी बराबर क्या होगा, एफ। देखिए किसमें है वो आपको एफ बराबर पी ऑप्शन ए में है, तो सत्ताईस का सही ऑप्शन आपको होगा ए। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि समीकरण युग्म two x plus three y बराबर पाँच है, फोर एक्स प्लस यहाँ पर देखिए छः वाई बराबर पंद्रह है का क्या है, तो देखिए दो बटे चार करेंगे, तीन बटे छः करेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं दो बटे चार, तीन बटे छः, पाँच बटे पंद्रह, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, पाँच तिया पंद्रह, यानी एक बटे दो बराबर एक बटे दो, अंतिम में कट गया एक बटे तीन हो गया। तो अंत में जब कटता है तो कोई हल नहीं होता है, तो वही होगा यहाँ पर कोई हल नहीं, ऑप्शन सी। अगला ऑब्जेक्टिव यहाँ पर देखिए, कह रहा है कि यदि पैंसठ तथा 117 डिग्री का महत्तम समावर्तक पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह के रूप में है तो एम का मान क्या होगा, एम का मान क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए वैसे भी पैंसठ और सत्रह का महत्तम समावर्तक क्या होगा आप लोग भली भांति जानते हैं, तेरह पचे पैंसठ, तेरह नमा सत्रह से जब निकालेंगे तो तेरह आएगा। अब तो एम का मान अंदाजा लगाइए तो, तो पैंसठ दूना क्या होगा, एक सौ तीस में से एक सौ सत्रह गया तेरह निकल आएगा, इसलिए एम का मान दो रखेंगे तब जो किसके मोसो के बराबर होगा। तो इसलिए देखिए और वैसे भी पैंसठ और एक सौ सत्रह का महत्तम समावर्तक निकाल लीजिए, इसके बराबर में लिख दीजिए। एक सौ सत्रह उधर जाएगा तो एक सौ तीस होगा, पैंसठ दूनी एक सौ तीस एम का मान दो आएगा। उनतीस का सही ऑप्शन आपको होगा बी। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहे कि दो दस बीस के लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक का अनुपात होगा। तो दो दस बीस का जो है कि लघुत्तम समावर्तक आपको बीस होगा और महत्तम समावर्तक आपको दो ही होगा। तो बीस बटे दो तो दो दहीन बीस यानी दस अनुपात एक। तीस का सही ऑप्शन आपको होगा बी, दस अनुपात एक। फिर अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन कोसेक थीटा के बराबर है। तो कोसेक थीटा बराबर होता है वन बटे साइन थीटा, जो कि ऑप्शन सी में है। ये फॉर्मूला ही है डायरेक्ट। ये बत्तीस में कह रहा है कि टू साइन थीटा बराबर one, three cot square theta plus three का मान क्या होगा। इसका मान निकालना है तो आसानी से मान निकाल सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, तो टू साइन थीटा बराबर वन है तो यहाँ पर देखिए साइन थीटा बराबर आपको वन बाय टू हो गया। तो साइन में कितने डिग्री का मान वन बाय टू होता है, तीस डिग्री का। तो वन बाय टू के बराबर में हम लिख सकते हैं तीस डिग्री, लिख दिए। साइन और साइन कट गया तो थीटा का मान क्या निकला, तीस डिग्री निकला। अब थीटा का मान जब आपको तीस डिग्री निकल गया तो यहाँ पर इसका मान निकालना है। तो थ्री कोट स्क्वायर और थीटा का मान तीस डिग्री है तो थीटा के जगह तीस देंगे, और जोड़ तीन है तो यहाँ पर जोड़ तीन देंगे। तो थ्री और कोट तीस डिग्री का मान क्या होता है, वो आपको वन बाय कोट तीस डिग्री का मान आपको होता है रूट ओवर थ्री होता है, रूट ओवर थ्री। तो कोट का स्क्वायर है तो इसके मान का भी क्या होगा, स्क्वायर। ई प्लस है तो यहाँ पर प्लस होगा, ई तीन है तो यहाँ पर तीन होगा। यहाँ पर देखिए रूट ओवर तीन का स्क्वायर होगा तो आपको तीन हो गया, ई प्लस तीन, तो तीन तिया नौ तीन बारह, जो कि आपको ऑप्शन ए में है। तो बत्तीस का सही ऑप्शन आपको हो गया ए, आंसर हो गया बारह। समझा? हम्म। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहे कि असंभव घटना की प्रायिकता होती है। तो असंभव घटना की प्रायिकता आपको जीरो होती है, जो कि ऑप्शन आपको सी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में x square minus root over two x minus बारह के शून्यक कौन से हैं। तो इनका शून्यक कह रहा है निकालने के लिए, तो यहाँ पर हमने निकाला है इनका शून्यक जो निकल के आता है वो आता है three root over three, three root over two comma minus two root over two, ये मान निकल के आता है। यानी x का मान आपको निकालना है, इतना याद रखिए। गुणनखंड बनाए हैं ना, तो x का मान निकालना है जो कि किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो इसलिए इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी, इनमें से कोई नहीं।
अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि पैंतीस में वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है, तो वृत्त के सबसे बड़ी जीवा को हम व्यास कहते हैं, जो कि ऑप्शन सी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि यहाँ पर छत्तीस में ये आंकड़ा दिया है का बहुलक है, तो बहुलक मतलब हुआ बहुत बार जो संख्या आता है। देखिए कौन सी संख्या बहुत बार आता है, बात कर लेते हैं तीन की, तो तीन एक के बार आता है। चार की बात करते हैं तो चार भी एक के बार आता है। सात की बात करते हैं तो एक दो तीन, तीन बार सात आता है, दो भी एक के बार आता है, छः भी एक के बार, नौ भी एक के बार, तो सात बहुत बार आया है, तो इसलिए सात बहुलक हुआ, ऑप्शन सी। फिर देखिए सैंतीस में कह रहा है कि तेरह और उन्नीस के बीच समांतर माध्य है, तो तेरह और उन्नीस के बीच समांतर माध्य निकालना है तो काफी इजी है। लिखिए तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो बीच में कौन आया सोलह, तो इसका समांतर माध्य क्या हो गया, इसका समांतर माध्य आपको होगा सोलह होगा, जो कि ऑप्शन बी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए कह रहा है कि द्विघात समीकरण यहाँ पर x square minus p x plus four बराबर जीरो के मूल बराबर हो तो पी का मान क्या होगा। देखिए मूल जब बराबर होता है ना तो होता है बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी, ये चीज होता है मूल बराबर होने पर। तो यहाँ पर आपको बी का जो मान दिया है वो माइनस पी है, तो माइनस पी का स्क्वायर हो गया फोर, ए का मान एक है, सी का मान चार है, तो पी का स्क्वायर माइनस पी का स्क्वायर है तो माइनस है तो सम पावर है तो प्लस में हो गया चार चौके सोलह, तो स्क्वायर हटा तो प्लस माइनस रूट ओवर हो गया आपको सोलह, तो प्लस माइनस फोर पी का मान निकला, या तो प्लस फोर होगा या तो माइनस फोर होगा, जो कि आपको ऑप्शन बी में है। अड़तीस का सही ऑप्शन आपको हो गया बी। फिर कह रहा है कि यदि ए और बी का, यदि ए और बी अभाज्य संख्या है, ए और बी का लघुत्तम समावर्तक क्या होगा। तो अभाज्य संख्या आपको अगर दिया रहेगा और कहेगा लघुत्तम समावर्तक, तो गुणों दोनों का जो है कि गुणनफल होता है, तो ए और बी का गुणनफल ए बी हो गया। वहीं आपको महत्तम समावर्तक कहता तो तब क्या होता, एक होता, तब आपको ए बी नहीं होता। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए चालीस का कह रहा है कि बिंदु एक्स वाई की मूल बिंदु से दूरी, तो मूल बिंदु से किसी भी बिंदु की दूरी निकालनी हो तो उनको वर्ग करके जोड़ दीजिए, उनका वर्गमूल निकाल लीजिए, यानी एक्स का स्क्वायर और जोड़ वाई का स्क्वायर, इनका वर्गमूल निकालेंगे तो रूट चढ़ा देंगे। चालीस का सही ऑप्शन आपको होगा बी।
अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज एबीसी की एक भुजा 12 सेंटीमीटर हो तो इसकी ऊंचाई क्या होगी। तो देखिए समबाहु त्रिभुज की जो ऊंचाई होती है वो होता है रूट ओवर थ्री बटे टू और गुना भुजा, तो भुजा का मान बारह है तो दो छह के बारह, यानी छः रूट ओवर क्या हो गया तीन, जो कि आपको ऑप्शन में जो है ना छः रूट ओवर तीन बी में है, तो छः रूट ओवर तीन सेंटीमीटर हो गया इसका आंसर। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि समीकरण थ्री एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, छः एक्स माइनस दो वाई बराबर के कोई हल नहीं हो, तो के कोई हल तभी नहीं होता है जब अंतिम में कटता है। तो यहाँ पर आप देखिए माइनस माइनस एक बटे यहाँ पर आपको होगा वो होगा माइनस दो, उसके बाद के का मान निकालना है तो अंतिम में कटना चाहिए, तो पाँच बटे आपको हो गया के, माइनस माइनस कट गया, पाँच दूनी दस, तो के का मान आपको दस हो गया, के का मान दस नहीं हुआ। तो यहाँ पर देखिए के का मान दस नहीं हो तो आपको जो होगा इसका कोई हल नहीं होगा। बयालीस का सही ऑप्शन आपको होगा सी आंसर हो गया K does not equal to ten. तो देखिए इसमें कुछ भी नहीं किए हैं, इसमें यही किए बी वन बटे B two does not equal to C one बटे सी टू। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए तैंतालीस नंबर का कह रहा है कि भूमि से 100 मीटर की ऊंचाई पर 60 डिग्री के उन्नयन कोण पर उड़ती हुई पतंग के डोरी की लंबाई है। तो पतंग की डोरी की लंबाई पूछ रहा है, तो मान के चलिए कि एगो गुब्बारा कोई है, एगो यहाँ पर कोई गुब्बारा है, वह भूमि की ऊंचाई से जो है कितनी ऊंचाई पर उड़ रही है, तो यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि 100 मीटर की ऊंचाई पर है। तो ये मान के चलिए कि नीचा भूमि हो गया, ये गुब्बारा हो गया, तो 100 मीटर की ऊंचाई पर है। फिर कह रहा है कि 60 डिग्री, तो मान के चलिए कि यहाँ पर कोई एगो लड़का खड़ा है, उड़ा रहा है, उड़ा रहा है, तो कितना डिग्री का जो है कि एंगल बन रहा है, तो बन रहा है आपको 60 डिग्री का। तो यहाँ पर गुब्बारा है, यहाँ पर कोई उड़ा रहा है, 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो फिर कह रहा है कि उड़ती हुई पतंग की डोरी की लंबाई, यानी इसकी इसकी लंबाई मांग रहा है, तो नाम दीजिए ए बी सी, नाम दे दिए। देने के पश्चात अब देखिए आपको पहले यह निकालना होगा, क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है, फिर पाइथागोरस प्रमेय का यूज करके हम इसका मान निकाल लेंगे।
तो टेन साठ डिग्री करेंगे तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। तो लंब का मान हो गया आपको ये 100 मीटर, आधार आपका हो गया बी सी, और टेन साठ डिग्री का मान होता है रूट ओवर थ्री बराबर एक सौ बटे बी सी, या बी सी बराबर क्या हो गया, बी सी यहाँ पर आ गया, रूट ओवर तीन उठ के यहाँ पर आ गया, एक सौ बट्टा आपको रूट ओवर तीन हो गया। तो ई मान आपको एक सौ बटा रूट ओवर तीन निकला। अब ए सी निकालना है, तो ए सी बराबर क्या होगा आपको, कर्ण हो गया तो लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, तो एक सौ का आप स्क्वायर करेंगे, उसके पश्चात एक सौ बटे रूट ओवर तीन का स्क्वायर करेंगे। तो चूंकि यहाँ पर भी एक सौ का स्क्वायर हुआ, यहाँ पर भी स्क्वायर हुआ, कॉमन आ जाएगा, तो कॉमन चूंकि स्क्वायर में है तो बाहर आया तो आपको एक सौ निकलेगा, तो यहाँ से एक सौ स्क्वायर कॉमन ले लिए हैं तो एक बचा, यहाँ से निकाल लिए हैं तो यहाँ पर भी एक बचा, और रूट ओवर तीन का वर्ग होगा तो तीन हो गया, तो तीन का तीन एक चार, तो एक सौ गुना चार का वर्गमूल आपको दो हो गया, और तीन का वर्गमूल तो रूटे में नहीं रह जाएगा, रूट ओवर तीन ही रहेगा, तो एक सौ गुना दो तो दो सौ बटा रूट ओवर क्या हो गया तीन। तो इतनी जो है कि रस्सी की सेंटीमीटर रस्सी की लंबाई होगी, जो कि आपको ऑप्शन सी में दिया है। यहाँ पर मीटर में है तो मीटर लंबाई होगी रस्सी की। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहे कि यदि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त खींची गई दो स्पर्श रेखाओं परस्पर साठ डिग्री के कोण पर झुकी हो तो स्पर्श रेखा की लंबाई, यहाँ पर आपको स्पर्श रेखा की लंबाई पूछ रहा है। तो यहाँ पर देखिए, पहले हम एक वृत्त बना लेते हैं, यही एगो वृत्त है। अब देखिए तो स्पर्श रेखा, तो ये समझ लीजिए आपको स्पर्श रेखा है, ये इसको ऐसे समझिए कि ये आपको स्पर्श रेखा है। इसकी त्रिज्या जो है, इसकी त्रिज्या इनका मान आपको दिया है तीन सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर हो गया।
अब एगो और स्पर्श रेखा है, तो ये परस्पर करे कि साठ डिग्री के कोण पर झुकी हुई है, यानी पूरे कोण का मान साठ डिग्री है, तो हाफ कोण का मान क्या होगा, बीचे बीच कट न गया तो तीस डिग्री न होगा। तो इसी की लंबाई पूछ रहा है, ई ओ हो गया, ई ए हो गया, इनको हम पी मान लेते हैं। तो ए पी की लंबाई हमको मांग रहा है, तो करना क्या है कि निकाल लेते हैं टेन तीस डिग्री, यहाँ से लेते हैं तो लंब बटा क्या होता है आधार, टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार, तो लंब आपको हो गया ओ ए, ओ ए का मान क्या हो गया तीन, आधार हो गया पी ए या ए पी कह सकते हैं, तो ए पी ही निकालना है आपको। तीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट ओवर तीन, तीन बटा क्या हो गया ए पी, या ए पी बराबर आपको क्या हो गया तीन रूट ओवर तीन, तो तीन रूट ओवर तीन यहाँ पर आपको देखिए सेंटीमीटर किस ऑप्शन में है, वो आपको ऑप्शन सी में है, इसका सही ऑप्शन आपको हो गया सी। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए कह रहा है कि बयालीस, तो यहाँ पर देखिए बावन होगा, मिसप्रिंटिंग है सवाल में। ताशे की एक गड्डी को अच्छी तरह फेंट कर उसमें से यादृच्छया एक पत्ता निकाला जाता है तो इसके काले रंग की बादशाह होने की प्रायिकता कितनी है। तो देखिए ताश में कुल बावन पत्ते होते हैं और बावन पत्ते होते हैं तो दो गो काला बादशाह होता है, दो गो काले रंग का बादशाह होता है, तो दो गो काले रंग का बादशाह होता है। तो अब मान के चलिए बावन गो पत्ता है तो अनुकूल परिणाम क्या हो गया, यानी बादशाह होने की परिणाम क्या हो गया, तो दुइये न होगा, क्योंकि दो गो बादशाह होता है, तो अनुकूल परिणाम क्या होगा, दुइये न होगा। अब बटे कुल परिणाम से भाग देना होता है, तो कुल परिणाम आपको बावन गो है, क्यों, क्योंकि बावन पत्ता है, तो छब्बीस दूनी बावन, एक बटे छब्बीस, जो कि आपको ऑप्शन बी में है एक बटे छब्बीस। अब पैंतालीस का देखिए सही ऑप्शन आपको दिया है ए, एक बटे तेरह, जो बिल्कुल गलत है। तो यही सब त्रुटि है क्वेश्चन बैंक में। अगला ऑब्जेक्टिव छियालीस नंबर का देखिए कह रहे कि साइन तिरसठ बटे कोस सत्ताईस, तो तिरसठ और सत्ताईस को जोड़िए नब्बे हो गया, तो इसका मान आपको होगा एक। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए कह रहा है कि द्विघात बहुपद, यहाँ पर देख रहे हैं कि शून्यक है, शून्यक कह रहा है कौन सा होगा, तो यहीं से चेक कर लीजिए। एक्स का मान माइनस तीन रखेंगे तो तीन तिया नौ, फिर यहाँ पर तीन रखेंगे तो ये तीन दूनी छः, तो माइनस एक बटे दो हो जाएगा, ये भी फिट नहीं करेगा। इसमें चलिए मान ही निकाल लेते हैं, छः से सभी में गुना कर दीजिए, तो ये आपको हो गया छः एक्स स्क्वायर। तो सैतालीस का यहाँ पर देखिए क्या सही ऑप्शन आपको होगा, वो होगा आपको बी में। इसका जो है कि मान कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर हमने सॉल्यूशन कर दिया है, वीडियो को आप देख सकते हैं। सिर्फ एक्स का मान निकालना है, जो मान निकल के आया है चार बटे तीन माइनस तीन बटे दो। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है समांतर श्रेणी यहाँ पर आपको दिया है, कह रहा है कि इसका तीसवा पद क्या होगा, तीसवा पद इसका मांग रहा है दस सात चार। ये पी के आपको पद कुछ दिए गए हैं, दस है, सात है और चार है, ऐसे डॉट डॉट। तीसवा पद यानी ए तीस बराबर व्हाट ये मांग रहा है। तो पहले फॉर्मूला में यहाँ पर देखिए ए का मान क्या हो गया, दस हो गया। डी का मान निकालेंगे तो सात में से दस को घटाएंगे तो माइनस तीन हो गया। आपको ए तीस बराबर क्या होगा, ए प्लस उनतीस डी होगा। तो यहाँ पर ए का मान देखिए दस है तो आप दस देंगे, उनतीस और डी का मान माइनस तीन है तो माइनस तीन देंगे, दस उनतीस तिया सतासी। अब देखिए दस में सतासी गया तो माइनस सतहत्तर, तो इसका जो है कि तीसवा पद माइनस सतहत्तर होगा। ये पी का ही सवाल था। तो यहाँ पर देखिए ये जो है कि आपको किस ऑप्शन में है, ऑप्शन सी में माइनस सतहत्तर। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए उनचास का कह रहा है कि यदि टेन थीटा बराबर आठ बटे पंद्रह हो तो कोसेक थीटा का मान क्या होगा। तो टेन थीटा का मान आठ बटे पंद्रह है तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार। तो लंब आठ हो गया, आधार इसका पंद्रह हो गया, और कर्ण तब इसका क्या होगा। तो देखिए लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, तो पंद्रह गुना पंद्रह दो सौ पच्चीस अठी अठी चौंसठ दो सौ नवासी का वर्गमूल सत्रह, तो कर्ण इसका सत्रह हो गया। और कोसेक थीटा बराबर जो होता है आपको वो होता है कर्ण बटे लंब, यानी सत्रह बटे आठ। तो सत्रह बटे आठ देखिए किस ऑप्शन में है, आपको ऑप्शन ए में है। उनचास का सही ऑप्शन आपको होगा ए। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए पचास में कह रहा है कि यदि एक से यहाँ पर एक से एक सौ तक के सभी प्राकृत संख्याओं का योग, यानी एक से लेकर के एक सौ तक के सभी संख्या को जोड़ेंगे तो इनका मान क्या होगा। तो इजी है, इनका फॉर्मूला होता है प्रथम एन प्राकृत संख्या के योग का एनवें मान के लिए n into n plus one by two, ये फॉर्मूला होता है। तो एक सौ संख्या का योग निकालना है तो एन का मान एक सौ हो गया, एक सौ में एक जोड़ेंगे तो एक सौ एक हो गया बटे दो, दो से भाग देंगे ये पचास हो गया। पचास में एक सौ एक से गुना करेंगे तो ये पचास पचास आता है आंसर, जो कि इसके ऑप्शन बी में है।
तो इसका पचास का सही ऑप्शन आपको होगा बी आंसर हो गया पाँच हज़ार पचास या पचास पचास बोल सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन आभास संख्या है? तो तेईस आपको आभास संख्या है, पंद्रह बारह पचहत्तर ये भास संख्या है, क्योंकि अंश संख्या से भी ये कट जाएगा। बावन नंबर का ये सवाल देखिए एनसीईआरटी का है, सिद्ध करने के लिए इसका मान दो होता है, जो कि ऑप्शन डी में है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए यहाँ पर कह रहे कि यदि एक वृत्त की परिधि टू पाई से बढ़कर फोर पाई कर दी जाए तो इसके क्षेत्रफल होगा। तो एगो वृत्त है, फर्स्ट वृत्त का परिधि क्या है टू पाई, आ, इसका परिधि जब बढ़ जाता है तो सेकेंड वृत्त बन जाता है फोर पाई हो जाता है। तो वृत्त का परिधि क्या होता है टू पाई आर होता है ना। तो यहाँ पर आप देखिए इसमें त्रिज्या में क्या परिवर्तन होता है, तो जब आप करेंगे त्रिज्या में तो देखिए त्रिज्या का मान आपको दोगुना हो जाएगा, क्योंकि जब आप यहाँ पर देखिए चार पाई बटे टू पाई करेंगे तो पाई पाई तो कट गया, दो दूनी चार, तो त्रिज्या दुगुना हो रहा है। जब त्रिज्या दुगुना होगा तो क्षेत्रफल यानी इसमें क्षेत्रफल में क्या होता है आर स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर चार गुना, तो क्षेत्रफल चार गुना हो जाएगा। इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी। अगर आपका परिधि दुगुना हो जाए तो उसका क्षेत्रफल चार गुना होगा, याद रखिए, क्योंकि दो दूनी चार तो त्रिज्या दुगुना, तो त्रिज्या दुगुना क्षेत्रफल में क्या होता है वर्ग होता है, तो दो दूनी चार हो गया। चौवन में देखिए निम्न में से मूल बिंदु की नियामक कौन है, तो जीरो जीरो मूल बिंदु का नियामक होता है। पचपन में देखिए x का मान माइनस पाँच है, का आलेख कैसी सरल रेखा होगी, तो वाई अक्ष के समांतर होगी, ऑप्शन बी। तो पचपन का सही ऑप्शन आपको हो गया बी। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए माइनस दस, इनको बढ़िया समझिए ये कैसे होता है। जैसे मान के चलिए कि ऐसे खींचेंगे तो इधर ही माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच होगा। तो x का मान माइनस पाँच यहाँ आ गया, तो इसको क्या करेंगे, इस पर एक लंब खींचेंगे तो देखिए ई वाई अक्ष न हुआ तो किसके समांतर हो गया, वाई अक्ष के। लेकिन देखिए इसमें आपको जो क्वेश्चन बैंक का आंसर दिया है पचपन में, देखिए क्या दिया है, ए दिया है। कह रहा है कि एक्स अक्ष के समांतर, जो बिल्कुल गलत है, इसका सही ऑप्शन आपको होगा बी, वाई अक्ष के समांतर। इन सब त्रुटि को सुधार करते चलिए। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए, कह रहा है कि माइनस दस, माइनस छः, माइनस दो दो, चौंतीस में पदों की संख्या, इसमें पदों की संख्या क्या होगी? तो यहाँ पर देखिए अंतिम पद आपको चौंतीस है, माइनस दस से शुरू हो रहा है, यानी माइनस दस, उसके बाद आपको है माइनस छः है, ऐसे चलते चलते यहाँ पर आता है चौंतीस पर अटक जाता है। तो ए एन का मान आपको हो गया चौंतीस, ए का मान आपको हो गया माइनस दस, डी का मान माइनस छः में से माइनस दस को घटाएंगे तो आपको हो जाएगा चार हो जाएगा, मान क्या आएगा चार, कॉमन डिफरेंस। तो देखिए ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D होता है। ए एन का मान आपको चौंतीस है, ए का मान माइनस दस है, एन माइनस वन डी का मान आपको चार है, तो माइनस दस इधर जुटेगा तो चौंतीस दस हो जाएगा चौवालीस। तो एन माइनस एक गुना चार बराबर आपको हो गया चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, माइनस वन इधर जाएगा तो बारह हो जाएगा, एन का मान बारह, तो बारहवां पद जो होगा इसका चौंतीस होगा, जो कि आपको ऑप्शन बी में है बारह, सही ऑप्शन होगा। संतावन में देखिए बिंदु माइनस छः पाँच का एक्स का नियामक, तो ई एक्स का नियामक होता है एक्स वाई मान रखे जाते हैं, एक्स का नियामक ई वाई का नियामक, तो एक्स का नियामक छः हो गया, ऑप्शन ए। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए कह रहा है कि द्विघात बहुपद यहाँ पर देखिए कि शून्यकों का योग है, तो शून्यकों का योग क्या होता है माइनस बी बटा ए होता है। तो पहले तो समीकरण को हम सही कर लेते हैं, तो two x square minus five x minus तीन, तो शून्यकों का योग जो होता है आपको वो होता है आपको माइनस बी बटा ए, तो बी का मान माइनस पाँच है तो माइनस पाँच हो गया, ई सूत्र का माइनस तो होबे करता है, ए का मान देखिए एक्स स्क्वायर में जो गुना ए हो गया, ये आपका बी हो गया, ई सी हो जाता है, तो ए का मान दो, तो माइनस माइनस प्लस पाँच बटे दो, जो कि आपको ऑप्शन डी में है पाँच बटे दो। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए कह रहा है कि one plus two plus three dot dot N बराबर है, तो ये होगा N into N plus one by two, option C. उनसठ का देखिए उनसठ का क्या दिया है, ए दे दिया है, जो बिल्कुल गलत है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए निम्नलिखित में से कौन बहुपद है, बहुपद पूछ रहा है, तो यहाँ पर x देखिए रूट के अंदर में चला गया, बहुपद नहीं होगा, ये भी बहुपद नहीं होगा क्योंकि भिन्नात्मक पावर है। और यहाँ पर आप देखिए ये भी आपको बहुपद नहीं होगा क्योंकि बटा में आ गया, ये आपको बहुपद होगा, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी। साठ का सही ऑप्शन आपको हो गया डी हो गया।
अब देखिए इसमें क्या कह रहा है कि बी आंसर में जो बिल्कुल गलत है। तो यही सब त्रुटि है। फिर जो है कि आप अगले वर्ष का भी क्वेश्चन का सोल्यूशन चाहते हैं तो इस चैनल के साथ जुड़ जाए।